दोस्तों, हम पढ़ रहे हैं कक्षा 11 के विश्व इतिहास विषय का अध्याय 11 है, जिसमें हम पढ़ रहे हैं आधुनिकीकरण के रास्ते। और आज के इस भाग में हम बात करेंगे चीन के बारे में और चीन में किस तरह से गणतंत्र की स्थापना हुई उसके बारे में हम इस भाग में बात करेंगे। दोस्तों, हम ये जो अध्याय 11 पढ़ रहे हैं और इसका नाम है आधुनिकीकरण के रास्ते, इस अध्याय में हम मुख्य रूप से ये देख रहे हैं कि किस प्रकार दुनिया ने आधुनिकीकरण का जो रास्ता था वो तय किया था। और यहाँ पर हम मुख्य रूप से दो मॉडल आपके लिए लेके चल रहे हैं। एशिया के दो बहुत महत्वपूर्ण देशों के बारे में अध्ययन कर रहे हैं कि उन्होंने किस प्रकार का रास्ता तय किया। तो पिछले जो भाग थे उनमें हमने जापान के बारे में अध्ययन किया था कि जापान ने किस प्रकार से आधुनिकीकरण की जो रास्ता था वो तय किया था और एक दुनिया को उसने चौंकाने वाला, विशेषकर विश्व युद्ध के बाद उसने दुनिया में जिस तरह की प्रगति की उससे उसने उसने दुनिया को चौंकाया और आज एक वो आर्थिक महाशक्ति के रूप में स्थापित हो चुका है। अब हम बात करेंगे आखिर जो चीन था उसकी किस तरह की परिस्थितियाँ थी और चीन ने किस तरह से पूरी दुनिया को चौंकाया एक आर्थिक महाशक्ति के रूप में बनकर, और चीन ने किस तरह की समस्याओं का सामना किया था। हालाँकि जापान के विपरीत परिस्थितियाँ चीन में थी। हालाँकि 19वीं शताब्दी के दौर में हम देखते हैं कि चीन छिंग वंश जो था उसकी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका थी पूरे एशिया महाद्वीप में, लेकिन वो जो था वो अपनी संप्रभुता को बनाए रखने में असफल रहा और चीन को एक बड़े औपनिवेशिक आक्रमण का सामना करना, कर, करना पड़ा। और उसके बाद में चीन ने एक तरह से क्रांति का रास्ता अपनाया अपने देश की संप्रभुता प्राप्त करने के लिए, अपने देश से विदेशी शासकों को भगाने के लिए और अपने आर्थिक विकास के लिए। इस पूरी कहानी के बारे में हम इस भाग, आगे के भाग जो हैं उनमें अध्ययन करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि गणतंत्र की स्थापना आखिर चीन में किस तरह से होती है। आधुनिक इतिहास की जो प्रमुख केंद्रीय सवाल, चीन के सामने कुछ प्रमुख सवाल ये थे दोस्तों, जो चीन की जब हम ये पूरी कहानी जब पढ़ने जा रहे हैं तो एक महत्वपूर्ण बात है कि आप ये देखें कि किस तरह से शुरुआत हुई है। चीन के सामने क्या सवाल थे? चीन के सामने एक तो सवाल था कि अपनी संप्रभुता की पुनर्प्राप्ति, क्योंकि कई विदेशी शासकों, विदेशी साम्राज्यवादी शक्तियों ने यहाँ पर अपने उपनिवेश स्थापित कर लिए थे, विशेषकर पश्चिमी देश और जापान ने यहाँ पर अपने उपनिवेश स्थापित किए थे। तो एक तो अपनी संप्रभुता की पुनर्प्राप्ति करने का सवाल सवाल चीन के सामने था। एक विदेशी कब्जे के अपमान का अंत करना, वो विदेशी कब्जे को समाप्त करना चाहता था और इस तरह का जो अपमान था उसको भी वो समाप्त करना चाहता था। इसके अलावा वो समानता की स्थापना करने के लिए भी जो समुदाय थे, समाज, चीन के जो विभिन्न वर्ग थे, उनके बीच में समानता स्थापित करना, गरीबी दूर करना, इस तरह का भी चीन के सामने एक सवाल था। और इसके अलावा विकास को संभव बनाना, इन सब चीज़ों को शामिल करते हुए किस तरह से आर्थिक विकास किया जाए, किस तरह से आधुनिक आधुनिकीकरण का जो रास्ता है वो तय किया जाए, उसके लिए चीन के सामने ये सवाल थे। तो चार सवाल थे मुख्य रूप से जो केंद्रीय सवाल रहेंगे पूरे इस चीन के अध्ययन में हमारे सामने। इसके अलावा इन चारों सवालों को ये मान सकते हैं हल करने में जो तीन के जो चीन के जो तीन प्रमुख वर्ग थे, वो तीन वैचारिक वर्ग कौन कौन से, वैचारिक समूह कौन कौन से थे, उनकी बात करें तो तीन वैचारिक समूह का योगदान हम देखते हैं चीन में, जो आधुनिक चीन है उसमें उसका जो निर्माण हुआ है उसमें एक तो है कांग योवेल और लियांग किचाओ।
जो शुरुआती लोग थे उन्होंने क्या किया, पारंपरिक विचारों का नवीनीकरण करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। जो चीन के पारंपरिक विचार थे उनका मानना था कि केवल पारंपरिक विचारों से कुछ नहीं होगा, उनका नवीनीकरण किया जाना चाहिए। और यही सबसे बड़ी, उन्होंने कहा कि सबसे बड़ी बाधा यही है कि चीन के जो पुराने विचार हैं उनसे चीन को बाहर आना चाहिए और अपने उनका नवीनीकरण करना चाहिए आज के हिसाब से, आज के समय के हिसाब से। तो इस ये जो विचार विचारक हैं कॉन्ग योवेल और लियांग ची किचाऊ, ये महत्वपूर्ण इस मामले में कि उन्होंने एक पृष्ठभूमि, एक आधारभूमि तैयार की थी चीन के लिए कि किस तरह से वो अपनी परंपराओं को छोड़कर उनका आधुनिकीकरण करें। इसके बाद हम दूसरा जो व्यक्ति है महत्वपूर्ण, उसकी अगर हम बात करें तो वो है सन यात सेन। बहुत बड़े व्यक्ति हैं, आधुनिक चीन के निर्माता माने जाते हैं ये। तो सन यात सेन ने किस तरह से जापान और पश्चिमी विचारों से प्रभावित वो थे और किस तरह से उन्होंने चीन का आधुनिकीकरण किया। इसके बाद हम बात करें कम्युनिस्ट पार्टी की बात करेंगे। जो तीसरा जो समूह है कम्युनिस्ट पार्टी, उसने चीन की असमानता की समाप्ति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और इसके अलावा उसने चीन को विदेशी शासन से मुक्त भी कराया। तो ये तीन जो समूह है वैचारिक समूह, इनकी महत्वपूर्ण, तो सवाल तो हमारे सामने ये रहेंगे और तीन जो महत्वपूर्ण समूह है वो याद रखिए, इन तीनों का बहुत महत्वपूर्ण भूमिका रहेगी चीन के आधुनिक इतिहास के निर्माण में। देखते हैं अब हम बात करें आधुनिक इतिहास की जो शुरुआत होती है चीन की, वो हम मान सकते हैं कि सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी के दौर में मान सकते हैं चीन की शुरुआत, क्योंकि चीन उस समय जो पश्चिमी देश हैं उनका जो चीन का पहली बार परिचय उनसे तब हुआ जब जेसुइट जो ईसाई लोग थे वो यहाँ आए थे। तो पहली बार चीन का इन आधुनिक विचारों से सामना हुआ था या चीन के आधुनिकीकरण की शुरुआत हम तब से मान सकते हैं। इसके बाद उन्नीसवीं सदी में जाके क्या हुआ कि चीन को एक तरह से इनका दूसरा रूप देखने को मिला, जब चीन पर औपनिवेशिक शक्तियों का हमला हुए या चीन पर औपनिवेशिक साम्राज्य की स्थापना हुई और उन्नीसवीं सदी और अफीम के जो युद्ध हुए, बदलाव के दौर की शुरुआत, यहीं से चीन में बदलाव के दौर की शुरुआत होती है। क्योंकि जो सोलहवीं शताब्दी और सत्रहवीं शताब्दी का जो दौर था, चीन उतना अधिक प्रभावित नहीं हुआ था पश्चिमी देशों से, क्योंकि वहां उन्होंने उस तरह के हस्तक्षेप नहीं किया। लेकिन जब उन्नीसवीं शताब्दी आई और पश्चिमी देशों ने और जापान ने जब चीन की सभ्यता में, चीन की संस्कृति में और चीन में यहाँ पर उपनिवेश स्थापित किए, तो चीन में बड़े बदलाव यहाँ पर हम देखने को मिलते हैं। अब हम सबसे पहले आते हैं क्विंग राजवंश की बात। यहाँ सुधारों की जो शुरुआत होती है वो होती है क्विंग राजवंश जो है उसकी स्थापना से यहाँ सुधार होते हैं शुरू। कांग युवई, जिनकी बात अभी हमने की थी, कांग युवई और लियांग किचाऊ जो दो व्यक्ति हैं, इन्हों का इनका ये मानना था कि हमें अपनी परंपराओं में कुछ नवीनीकरण लाना चाहिए, हमारी जो परंपराएं हैं उनमें सुधार करना चाहिए, हमें पश्चिमी देशों के हिसाब से उनमें बदलाव लाने चाहिए ताकि हम पश्चिमी देशों की इस उपनिवेशवाद का सामना कर सकें। ये प्रमुख सुधार इस समय जो हुए उनमें थे आधुनिक प्रशासकीय व्यवस्था लागू की गई चीन में। इसके अलावा नई सेना का गठन किया गया, नए हिसाब से जो सेना थी उसका गठन किया गया, नई शिक्षण व्यवस्था भी यहाँ लागू की गई और उपनिवेशवाद से सुरक्षा किस तरह से की जाए इस पर भी सवाल उठाए गए और इस तरह की चीजें की गई। अब देखते हैं हम कि कन्फ्यूशियसवाद, जो इस दौर में कन्फ्यूशियसवाद जो था वो प्रमुख विचारधारा है। चीन की जो प्रमुख विचारधारा रही है या सबसे प्राचीन विचारधारा रही है वो है कन्फ्यूशियसवाद। कन्फ्यूशियस जो थे उन कन्फ्यूशियसवाद की जो प्रमुख शिक्षा है वो है अच्छा व्यवहार लोगों के प्रति और उचित सामाजिक संबंध, ये उसकी प्रमुख विशेषता मानी जाती है। इसके अलावा आधुनिक से आधुनिक प्रशिक्षणों का भी आयोजन किया जाने लगा। जैसे चीन ने अपने जो लोग थे वो जापान भेजे, ब्रिटेन भेजे और फ्रांस भेजे और वहाँ से उन्होंने शिक्षण ग्रहण किया, वहाँ से प्रशिक्षित किया अपने सेना को, अपने लोगों को, अपनी नौकरशाही को प्रशिक्षित किया, अपने अध्यापकों को प्रशिक्षित किया, अपने मजदूरों को प्रशिक्षित किया ताकि वो अपना आधुनिकीकरण कर सकें। इसके अलावा चीनी प्रशिक्षण की प्रणाली भी जो अभिजात सत्ताधारी वर्ग के प्रवेश हेतु एक तरह से चीन में परीक्षा प्रणाली थी, उसे पुरानी परीक्षा प्रणाली को उन्होंने समाप्त करके नई परीक्षा प्रणाली उन्होंने अपनाई। अब देखते हैं गणतंत्र की स्थापना जो हमने ये पढ़ा है उसकी आधारभूमि अभी हमने देखी, तो उस गणतंत्र की स्थापना किस तरह से हुई है। चीन में गणतंत्र की स्थापना होती है 1911 ईस्वी में और उसकी जो नेतृत्व करता है वो कौन है? सन यात सेन। याद रखिए दो नाम, एक तो सन आपको 1911 में चीन में गणतंत्र की स्थापना होती है और उसके जो नेतृत्व करता है वो कौन है? सन यात सेन, जिन्हें हम आधुनिक चीन का संस्थापक कहते हैं। याद रखिए, जिन्हें आधुनिक चीन का संस्थापक कहा जाता है। इन्होंने तीन सिद्धांत मुख्य रूप से दिए थे, सन, मिन और चुई। याद रखिए इनके ये चाइनीज नाम है सन, मिन, चुई, लेकिन हम ये कह सकते हैं कि उनके जो तीन प्रमुख सिद्धांत थे वो थे राष्ट्रवाद। यानी राष्ट्रवाद का मतलब हमारा ये था यहाँ पर कि किस प्रकार से माचू वंश और औपनिवेशिक शासन का यहाँ पर अंत किया जाए। तो राष्ट्रवाद का अर्थ यही था कि जो देसी राष्ट्रवाद है कि आखिर चीन में राष्ट्रवाद किस तरह से पैदा किया जाए और वहां पर माचू वंश का अंत किया जाता है और वहां पर औपनिवेशिकरण जो है उसका खत्म किया जाए। इसके अलावा समाजवाद की स्थापना किस तरह से की जाए, यानी जो पूंजी का नियमन है, पूंजी का जो वितरण है, उसको लेकर जो मॉडल अपनाया गया था, जो तरीका अपनाया गया था समाजवाद की स्थापना करना। और तीसरा है भूस्वामित्व, लोगों के लोगों को भूस्वामित्व दिया। तो तीन तरीके उन्होंने सन यात सेन ने अपनाए और यहाँ पर पहली बार गणतंत्र की स्थापना उन्होंने की। अब यहाँ पर हम 4 मई 1919 का एक क्रांति का दिवस भी हम देखते हैं। 4 मई 1919 का एक दौर और है, मई क्रांति से कहा जाता है, मई घटना, मई क्रांति आप कह सकते हैं। 4 मई 1919 की जो क्रांति है उसने बीजिंग में कई बड़े विरोध प्रदर्शन आयोजित हुए इस दौरान। और प्रथम विश्व युद्ध में जो चीन की पराजय हुई, चीन को हालांकि सॉरी चीन की जो विजय हुई थी, लेकिन उसके बावजूद भी चीन को जो उसके प्रदेश थे, जो प्रदेश जो पश्चिमी देशों ने हासिल कर लिए थे, जापान ने, वो उसे नहीं दिए गए। तो इस तरह से रोष था जो लोग थे, विशेषकर जो युवा वर्ग था, उनमें एक बड़ा रोष था। तो इस वजह से प्रथम विश्व युद्ध में जो चीन की अपनी विजय होती है और अपने प्रदेश प्राप्त न होना, इसकी वजह से प्रदर्शन प्रदर्शन आयोजित किए जाते हैं। इसके जो प्रमुख नेता थे वो कुओमिंतांग और चीनी कम्युनिस्ट पार्टी, इसका नेतृत्व किसने किया याद रखिए। ये जो प्रदर्शन आयोजित किए गए 4 मई 1919 को, ये जो मई क्रांति में, वो थे कुओमिंतांग और चीनी कम्युनिस्ट पार्टी, ये दो प्रमुख व्यक्ति थे। हम आगे जाके दो ये प्रमुख संगठन हम देख सकते हैं। आगे जाकर हम देखेंगे कि इन्हों इन दोनों संगठनों ने ही चीन का जो पूरा आधुनिक इतिहास है उसे गढ़ने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। एक तो है कुओमिंतांग नेशनल पीपुल्स पार्टी जो थी वो एक, और दूसरे चीनी कम्युनिस्ट पार्टी, इन दोनों ने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है।
अब देखते हैं चियांग काई शेक और कोमेन, जो कोमिंतांग जो है संगठन है, कोमिंतांग संगठन पर मुख्य रूप से चियांग काई शेक का प्रभुत्व था, उस पर उनका आधिपत्य था, उस पर उनका अधिकार था, या कह सकते हैं कि उसका नेतृत्व उन्होंने किया। ये सन यात सेन के बाद गणतंत्र के नेता बने थे। कौन? चियांग काई शेक जो थे वो सन यात सेन के बाद चीन के नेता बनते हैं और उनके जो पूरे जो विचारधारा थी उसको लागू करने का प्रयास करते हैं। सैन्य अभियान और साम्यवादियों की समाप्ति उन्होंने, उनका सबसे बड़ी विशेषता थी उन्होंने सैन्य अभियान, कई सैन्य अभियान किए और साम्यवादियों को समाप्त करने का प्रयास उन्होंने किया। जो समाजवादी लोग थे, साम्यवादी लोग, लोग थे, उनको उस तरह से उन्होंने पूरी तरह से समाप्त कर दिया, ये पीछे धकेल दिया। सैन्यकरण और कन्फ्यूशियसवाद का उन्होंने सैन्यकरण किया, एक तो चीन का उन्होंने, दूसरी बात उन्होंने कन्फ्यूशियसवाद को अपनाया। कन्फ्यूशियसवाद की जो शिक्षाएं थी उसको चीन में लागू करने का प्रयास किया। इसके अलावा औद्योगिक विकास की धीमी, हालांकि ये जो दौर था ये कोमिंतांग का दौर है या चियांग काई शेक का जो दौर है, ये मुख्य रूप से औद्योगिक विकास की धीमी प्रगति, प्रगति हालांकि चीन की तब भी नहीं रुकी थी, प्रगति तब भी हो रही थी, लेकिन जो प्रगति थी वो काफ़ी धीमी हो गई थी, क्योंकि आपसी कम्युनिस्ट पार्टी का इनके साथ संघर्ष की वजह से वो विकास था काफ़ी धीरे हो गया था। विश्वविद्यालय स्कूलों में नए विषयों के अध्ययन की शुरुआत भी इनके दौर में हुई थी। अब इनके दौर की जो चियांग काई शेक है या कोमिंतांग का जो दौर है उसकी असफलता की अगर हम बात करें, कुछ असफलताएं उसकी है। एक तो इनका संकीर्ण सामाजिक आधार था, केवल कुछ वर्गों तक ही ये जो इनकी पहुंच हुआ करती थी, विशेषकर जो शहरी वर्ग था, शहरी मजदूर थे, उन तक ही इनकी पहुंच हुआ करती थी। इसके अलावा जो सीमित राजनीतिक दृष्टि इनके पास थी, ये व्यापक दृष्टि नहीं, चीन के आर्थिक विकास की इनके पास कोई व्यापक दृष्टि नहीं थी, इस वजह से इनका जो दृष्टिकोण था काफ़ी सीमित था। और किसानों, इन्होंने जो काम सबसे बड़ी गल, गलती की वो थी कि किसानों और मजदूरों की इन्होंने अनदेखी की। बाद में हम देखते हैं कि जो कम्युनिस्ट पार्टी है जो कोमिंतांग की जगह लेती है वो मुख्य रूप से किसानों की और मजदूरों की पार्टी मानी जाती है। तो दोस्तों आज के इस भाग में हमने ये देखा कि चीन में किस प्रकार गणतंत्र की स्थापना हुई और किस तरह से चीन का जो एक इतिहास था उसकी शुरुआत किस तरह से होती है, आधुनिक चीन के जो इतिहास है उसकी शुरुआत किस तरह से होती है और चीन में गणतंत्र की स्थापना सन यात सेन के नेतृत्व में किस तरह से, चियांग काई शेक की क्या भूमिका होती है, इसके बारे में हमने अध्ययन किया। आगे के भागों में बात करेंगे कि किस प्रकार से साम्यवादी क्रांति चीन में होती है, साम्यवादी जो पार्टी है, साम्यवादी जो दल है, उसकी क्या भूमिका होती है चीन के इतिहास में, उसमें हम आगे के भागों में चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।